अगर आप कोई एप्लीकेशन, कोई APK file download कर रहे हैं अपने फ़ोन के ऊपर क्रोम browser से और वो आपका इंस्टॉल नहीं हो रहा है, तो उसको फिक्स करने के लिए आज का वीडियो है। इसके अंदर मैं आपको कुछ ट्रिक्स बताऊंगा, सेटिंग्स बताऊंगा जिसको यूज़ करके आप अपने APK not installed वाले प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं और क्रोम से कोई भी APK install कर सकते हैं आसानी से। जैसे कोई सा भी आप फाइल डाउनलोड करते हैं, APK file, वो इंस्टॉल अगर नहीं हो रहा है तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको आपके क्रोम के ऊपर से जो भी इंपॉर्टेंट डाउनलोड्स आपने करके रखे हैं उसका एक आपको बैकअप निकाल लेना है अपने डाउनलोड फोल्डर से कॉपी करके कहीं और उसको सेव कर लेना है। इसके बाद नेक्स्ट आपको जाना है सेटिंग्स के अंदर। सेटिंग्स के अंदर आपको ऐप्स नाम के ऑप्शन पे टैप करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे मैनेज ऐप्स के ऊपर टैप करना है और यहाँ पे आपको आपका जो क्रोम browser है उसको इस लिस्ट में सर्च करना है। यहाँ पे अब आपको क्रोम के ऊपर टैप करना है। आप आ जाते हैं क्रोम के इस वाले पेज के ऊपर। यहाँ पे आपको नीचे में क्लियर डेटा का ऑप्शन मिलता है। सबसे पहले आपको इस पर टैप करना है। क्लियर कैश पे टैप करके आपको ओके करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको मैनेज स्पेस का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पे आप टैप करेंगे और यहाँ पे अब आपको ऑप्शन मिलेगा क्लियर ऑल डेटा का। इस वाले ऑप्शन पे टैप करके आपको क्लियर ऑल डेटा कर देना है। तो इससे आपके क्रोम के ऊपर जितने भी डेटा है सारे क्लियर हो जाते हैं। अब नेक्स्ट स्टेप होता है, यहाँ पे आपको फोर्स स्टॉप का ऑप्शन मिलता है, आपको एक बार फोर्स स्टॉप कर देना है और ओके कर देना है। इसके बाद आपको तीसरा काम ये करना है, यहाँ पे आप देख सकते हैं रेस्ट्रिक्ट डेटा यूजेज के ऊपर आपका कोई भी रेस्ट्रिक्शंस नहीं होना चाहिए, वो चीज़ आप चेक कर लें। और इसके बाद यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट है ये ऐप परमिशन का ऑप्शन, आपको इस पर टैप करना है। यहाँ पे आपको देखना है फाइल्स वगैरह के सारे परमिशंस जो है वो आपके अलाउड होने चाहिए। अगर आप चाहो तो ये वाला परमिशन आप डिनाई में रख सकते हो, लेकिन बाकी सारे परमिशंस आपके अलाउड होने चाहिए, ठीक है। तो ये सारे परमिशंस आपको अलाउ कर लेने हैं, चेक कर लेना है ये सारी चीज़ों को। ये सारे परमिशंस अलाउड हैं या फिर नहीं है, ये चीज़ें चेक कर लें। और इसके बाद आप फिर से अपने क्रोम पे जा कर के किसी भी एप्लीकेशन को डाउनलोड करके इंस्टॉल करके देखें, आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। अगर यहाँ पे भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है तो क्रोम को अनइंस्टॉल करने का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है। अनइंस्टॉल अपडेट्स आपको यहाँ पे मिल जाएगा, आपको अनइंस्टॉल अपडेट्स कर लेना है। इंस्टॉल अपडेट करने के बाद फिर से आपको उसको लेटेस्ट वर्जन पे अपडेट करके इंस्टॉल कर लेना है, उससे भी आपकी जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाती है। तो ये सब करने के साथ साथ आप अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट भी ज़रूर से कर लें। अगर आपके सिस्टम पे कुछ बग होता है तो वो रीस्टार्ट करने से फिक्स हो जाता है। सो अगर आपको ये वीडियो काम का लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर से करें।